नमस्कार दोस्तों, द Exam Hacker चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम लोग फिजियोग्राफिक रीजन को हम लोग स्टडी कर रहे हैं और अभी तक हम लोग पहला जो फिजियोग्राफिक रीजन है हिमालयन रीजन, उसको हम लोग पिछले वीडियो में स्टडी कर चुके हैं। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों दूसरा जो फिजियोग्राफी रीजन है नॉर्दर्न प्लेन, उसको यहाँ पे स्टडी करेंगे। तो देख लेते हैं नॉर्दर्न प्लेन में हम लोग क्या-क्या स्टडी करने वाले हैं। तो नॉर्दर्न प्लेन में सबसे पहले दोस्तों हम लोग कैरेक्टरिस्टिक ऑफ नॉर्दर्न प्लेन देखेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे लॉन्गिट्यूडनल जो डिवीजन है नॉर्दर्न प्लेन का, उसको स्टडी करेंगे। फिर हम लोग लैटिट्यूडनल जो डिवीजन है उसको स्टडी करेंगे। तो नॉर्दर्न प्लेन की जो लैटिट्यूडनल डिवीजन है उसको दोस्तों बोलते हैं relief feature of northern plain या geomorphological features of northern plain. तो आपसे यदि पूछे कि नॉर्दर्न प्लेन की रिलीफ फीचर क्या है, तो सिंपली आपको एक्सप्लेन करना है latitudinal division of northern plain, ठीक है। या आपसे पूछे geomorphological features of northern plain क्या है, तो आपको लैटिट्यूडनल डिवीजन ऑफ जो नॉर्दर्न प्लेन है उसको एक्सप्लेन करना है। तो देख लेते हैं सबसे पहले नॉर्दर्न प्लेन का लोकेशन कहाँ है। तो नॉर्दर्न प्लेन आप देखोगे दोस्तों यहाँ पे, सॉरी, नॉर्दर्न प्लेन आप देखोगे शिवालिक की जो माउंटेन्स रेंज है उसके साउथ में आपको नॉर्दर्न प्लेन का लोकेशन मिलेगा। और नॉर्दर्न प्लेन यहाँ पे 2400 किलोमीटर के स्ट्रेच में फैला हुआ है फ्रॉम पंजाब टू आसाम, ठीक है। और आ, ये जो नॉर्दर्न प्लेन जो फॉर्म, फॉर्मेशन हुआ है दोस्तों, ये तीन रिवर सिस्टम के द्वारा फॉर्म किया गया है। पहला है इंडस रिवर सिस्टम, फिर हमारा गंगा रिवर सिस्टम, फिर ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम। तो ये हमारा नॉर्दर्न प्लेन का लोकेशन है। तो आप देख लें दोस्तों इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है। तो कैरेक्टरिस्टिक की बात करें दोस्तों, नॉर्दर्न प्लेन हमारा सबसे, आप बोल सकते हैं हिमालयन से भी यंगर है। हिमालयन की एज हम लोग देखे थे 60 मिलियन के आसपास है, यानी 50 मिलियन, 50 मिलियन के आसपास है। लेकिन जो नॉर्दर्न प्लेन की जो एज है आपको 5 टू 7 मिलियंस ईयर के आपको एज मिलेंगे। तो आप हिमालयन से यंगर है अपना नॉर्दर्न प्लेन। और ये जो फॉर्म, फॉर्म हुआ है वो इंडस, गंगा और ब्रह्मपुत्रा की रिवर सिस्टम द्वारा यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है नॉर्दर्न प्लेन का। और नॉर्दर्न प्लेन में जो सॉइल पाए जाते हैं दोस्तों, एलुवियल सॉइल पाए जाते हैं और एलुवियल सॉइल काफ़ी फर्टाइल होते हैं। इसीलिए यहाँ पे नॉर्दर्न प्लेन में जो पॉपुलेशन की डेंसिटी है वो सबसे ज़्यादा इंडिया में नॉर्दर्न प्लेन में ही देखने को मिलेंगे। यहाँ पे वाटर की एबिडेंस होती है क्योंकि यहाँ पे जो पेरेनियल रिवर यहाँ पे मिलते हैं नॉर्दर्न प्लेन में, इंडस भी पेरेनियल रिवर है, गंगा भी है, ब्रह्मपुत्रा भी है और ये सब हमारा हिमालयन से ओरिजिन होता है। तो यहाँ पे पानी की कमी नहीं होती है और यहाँ पे सॉइल भी फर्टाइल है, इसलिए यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी आपको सबसे ज़्यादा इंडिया में देखने को मिलेंगे।
और नदर्न प्लेन की यदि लेंथ की बात करें दोस्तों चौबीस सौ किलोमीटर के आसपास इसकी लेंथ है। विड्थ की बात करें तो ये वेरी करता है फ्रॉम 240 टू 320 किलोमीटर का विड्थ ये वेरी करता है नदर्न प्लेन का। ये रहा दोस्तों हमारा कैरेक्टरिस्टिक। अब हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये गलत है, ये लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन देखते हैं अपना नदर्न प्लेन का। तो लॉन्गिट्यूडनल आप देखोगे सबसे वेस्टर्न साइड में हमारा पंजाब प्लेन मिलेंगे, ठीक है। वेस्टर्न साइड में हमारा पंजाब प्लेन मिलेंगे और पंजाब प्लेन की यदि बाउंड्री की बात करें तो ये इंडस से लेकर घाघरा जो रिवर है उसके बीच में पंजाब प्लेन मिलेगी और पंजाब प्लेन हमारा इंडस रिवर सिस्टम द्वारा फॉर्म हुआ है। इसके बाद दोस्तों उसके ईस्टर्न साइड में आप देखोगे तो गंगा की प्लेन है, तो गंगा की प्लेन गंगा रिवर सिस्टम द्वारा फॉर्मेशन हुआ है। इसकी बाउंड्री की बात करोगे तो घाघरा से लेकर तीस्ता तक जो बीच में इसकी एरिया है वो हमारा गंगा प्लेन है। और उसके बाद दोस्तों ईस्टर्न साइड में ब्रह्मपुत्रा की प्लेन है और इसकी जो बाउंड्री है तीस्ता रिवर से दिहांग रिवर के बीच में आप देखोगे जो प्लेन एरिया है वो हमारा ब्रह्मपुत्रा की प्लेन है। तो ये हमारा दोस्तों ये हमारा लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन हो गया अपना नदर्न प्लेन का। तो इसको यदि मैप में आप ड्रॉ करोगे तो ये हमारा दोस्तों ये हमारा नदर्न प्लेन है, ठीक है, सॉरी ये हमारा नदर्न प्लेन है। तो इधर आपको पंजाब, ये हमारा पंजाब प्लेन मिलेंगे, ये हमारा गंगा प्लेन मिलेंगे और ये हमारा ब्रह्मपुत्रा की प्लेन मिलेगी। तो ये हमारा लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन हो गया अपना प्लेन का। फिर दोस्तों लैटिट्यूडनल डिवीजन नदर्न प्लेन का देखते हैं, या उसको बोलते हैं geological features of northern plain. तो लैटिट्यूडनल डिवीजन आप बात करेंगे तो शिवालिक की सदर्न पोर्शन में आपको भाबर मिलेंगे, फिर उसके सदर्न पोर्शन में तेराई मिलेंगे, फिर उसके बांगर और खादर मिलेंगे। तो इसको मैप में हम लोग देख लेते हैं कि भाबर, तेराई और बंकर और खादर को कैसे हम लोग मैप में ड्रॉ करेंगे। तो मैप में दोस्तों ये इंडिया की मैप है, तो आपको पता होगा यहाँ पे तो हमारा ये हमारा तो शिवालिक की रेंज है, ठीक है। तो शिवालिक के सदर्न पोर्शन पे यहाँ पे हमारा भाबर मिलेगा, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों एक कलर कर लेते हैं यहाँ पे, ये जो ब्लैक कलर का आपको दिख रहा है ये हमारा भाबर है, ये आपको शिवालिक के सदर्न पोर्शन में मिलेंगे, ठीक है। और उसके सदर्न पोर्शन में, ठीक है, उसके सदर्न पोर्शन में आप देखोगे तो ये हमारा तराई मिलेगा, बहुत ही नैरो बेल्ट होता है 10 से 12 किलोमीटर का। ये हमारा तराई की रीजन है, भाबर के सदर्न पोर्शन में आपको तराई मिलेंगे, ठीक है। तो भाबर में क्या खासियत होती है कि जो रिवर निकलती हैं माउंटेन रेंज से, तो वहाँ पे एलुवियल फैन बनाते हैं। एलुवियल फैन आपको पता होगा, रिवर निकलेंगी तो एलुवियल फैन वहाँ पे जो डिपॉजिट कर देंगे, अपने जो इरोजन जो लाते हैं वो डिपॉजिट कर देती है। तो यहाँ पे बड़े-बड़े जो कंकड़ होते हैं पत्थर होते हैं उससे क्या होती है, रिवर डिसअपियर हो जाती है। तो भाबर के रीजन में रिवर डिसअपियर हो जाती है और बहुत ज़्यादा बोल्डर्स जो कंकड़ होते हैं वहाँ पे डिपॉजिट कर जाते हैं। लेकिन तराई के रीजन में यहाँ पे फिर से रिवर क्या होती है, इमर्ज हो जाती है और यहाँ पे वाटर लॉगिंग या स्वेप, यहाँ पे वाटर लॉगिंग जैसे कंडीशन होती है यहाँ तराई रीजन में, ठीक है। तो भाबर के सदर्न पोर्शन में आपको तराई मिलेंगे। फिर यदि बंकर या खादर की बात करें दोस्तों तो ये हमारा मान लो गंगा की रिवर है, ठीक है। तो गंगा रिवर की जो पास की एरिया है ये हमारा खादर मिलेंगे, ठीक है। गंगा रिवर की पास के एरिया को जो होंगे वो खादर मिलेंगे। और खादर क्या होती है, हमेशा यानी हर साल जो रिवर से जो फ्लड आते हैं उसको रिन्यू करते रहते हैं। तो खादर हमारा हर साल नया नया यहाँ पे बनता रहेगा और उसके दूर पे यानी कि यहाँ पे हमारा बंकर मिलेंगे, ठीक है। तो बंकर खादर के से दूर मिलेगा, रिवर के सिस्टम दूर मिलेगा। तो ये हमारा बंकर हो गया, ये हमारा रिवर से नज़दीक में खादर हो गया और ये हमारा तराई हो गया, ठीक है। तो इसको आप मैप की सहायता से आप देखोगे तो यहाँ पे मैंने इमेज बना रखे हैं। तो देखो ये हमारा भाबर है, ये ब्लैक वाला। फिर देखो ये हमारा तराई के रीजन हो गया और मान लो ये हमारा रिवर फ्लो कर रही है तो रिवर के सबसे नज़दीक में हमारा खादर हो गया जो हर साल फ्लड के से आने से यहाँ पर रिन्यू हो जाता है। और उसके दूर में आप जाओगे तो यहाँ पे बंकर हो गया। बंकर में कंक्रीट ज़्यादा होती है, कंकड़ की मात्रा ज़्यादा होती है। तो सबसे ज़्यादा फर्टाइल आप देखोगे तो खादर हो गया। उसके बाद फर्टाइल आपको बंगर, हाँ भंगर मिलेंगे। और ये तराई में तो यहाँ पे रिवर री इमर्ज होते हैं और इसीलिए यहाँ पे वेजिटेशन और जो बहुत ज़्यादा आप तराई रीजन में देखोगे तो बायोडाइवर्सिटी यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी होती है क्योंकि यहाँ पे वाटर ज़्यादा होते हैं और यहाँ पे जो फ्लोरा फौना यहाँ पे रिच होती है तराई रीजन में, ठीक है। तो ये हमारा दोस्तों Geomorphological Features हो गए प्लेन के, या इसको रिलीफ फीचर ऑफ प्लेन भी बोलेंगे या इसको लैटिट्यूडनल डिवीजन ऑफ भी प्लेन बोलेंगे, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों नॉर्दर्न प्लेन की कैरेक्टरिस्टिक या Physiography डिवीजन जो हम लोग स्टडी किए हैं। यदि कुछ छूट गया हो दोस्तों तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं कि नॉर्दर्न प्लेन में हम लोग क्या और स्टडी कर सकते थे। तो I think आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, नॉर्दर्न प्लेन में इतना ही। I hope यहाँ पे कुछ आपको नया सीखने को मिला होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। यदि कुछ छूट गया हो तब पर भी कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो thank you for watching दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.